2022 के बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत अच्छी और बड़ी खुशखबरी है कि उनके सिलेबस को 50 से 60% तक रिड्यूस कर दिया गया है। ICSE 2022 एंड ISC 2022। आप सिलेबस को CISCE के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं तो देखेंगे रिजल्ट वाला सेक्शन, ये 2021 के ICSE एंड ISC के रिजल्ट आने वाले हैं, इसका इंडिकेशन है। और इसके बाद जैसे ही पब्लिकेशन सेक्शन में इंटर करते हैं तो आपको दो बुकलेट मिलेंगे ऑनलाइन, और इसको जैसे ही ओपन करते हैं तो हिस्ट्री में करीब 3 से 6 चैप्टर ही पढ़ने हैं, ज्योग्राफी में भी 5 चैप्टर पढ़ने थे, अब इसको 3 चैप्टर पर लिमिट कर दिया गया है। और बताया यह जा रहा है कि मैथ में तो करीब 7 से 8 ही चैप्टर को बता दिया गया है कि पढ़ने हैं। इतना बड़ा रिडक्शन या तो ICSE क्लास 10th के लिए है, चाहे कंप्यूटर एप्लीकेशन की बात कर लीजिए, स्क्रीन पर दिख रहा है, या फिर अन्य सारे सब्जेक्ट बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री। तो ये सिलेबस के रिडक्शन इस बात के प्रूफ है कि CISCE 2022 के बोर्ड एग्जामिनेशन लेना चाहता है और उसको लेने के लिए उसने सिलेबस को ड्रास्टिकली 60% तक रिड्यूस किया था। मैंने आपको एक महीने से ज्यादा समय पहले बताया था कि ये सिलेबस के रिडक्शन मिनिमम 50% तक होंगे, क्योंकि CISCE डिटरमाइंड है 2022 के बोर्ड एग्जामिनेशन को कंडक्ट करने के लिए, तो ये सामने आ गया। अब नए एग्जामिनेशन पैटर्न की बात कर ले, इससे पहले ISC 2022 के स्टूडेंट के बारे में भी देख लेते हैं कि उनके सिलेबस को कॉमर्स, इकोनॉमिक्स में भी जिस तरह से रिड्यूस किए गए, जिसमें हिस्ट्री है, पोल साइंस है, यह बताते हैं कि बोर्ड एग्जामिनेशन 2022 रेदर बहुत इजी और कॉम्प्रिहेंसिव होने वाला है। यहाँ पर मैंने टर्म यूज किया है कॉम्प्रिहेंसिव, इसका मतलब यह हो गया कि आपके जो बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे उसमें सब्जेक्टिव के साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को लाने की बात CISCE कर रहा है। अपने स्कूल जो स्टेक होल्डर है उनसे नियमित कन्वर्सेशन में है कि किस तरह से नए एग्जामिनेशन पैटर्न को लाया जाए। लेकिन अभी तो CISCE, ICSE class 10th and ISC class 12 2021 के बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट पब्लिकेशन को लेकर डेट को फाइनल कर चुका कि इस समय जिस तरह के जक्चर हैं उसमें बहुत कुछ क्लियर होना बाकी है। तो इस जानकारी के लिए एक थम्स अप बनता ही, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना याद करें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि इसके बाद भी मैं आपको बहुत सारी अच्छी जानकारी न केवल 2021 के रिजल्ट पब्लिकेशन के बाद आपको 2022 के लिए देने जा रहा हूं। तो इतने अच्छे न्यूज के लिए एक थम्स अप बनता ही है। All the best for your board examination 2022। Thank you.